Hello everyone, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्व तक की। सो, पीछे आपको क्या दिख रहा है, हम hind swaraj जो कौन लेकर आए थे, जो ये बात किसने कही थी हमसे, mahatma gandhi जी ने कही थी। इसके बारे में देखेंगे कि क्या क्या इंपॉर्टेंट टर्म्स, क्या क्या इंपॉर्टेंट बातें इसमें mahatma gandhi जी ने हमें बताई हुई है। आज क्या है, आज दो अक्टूबर है, गांधी जयंती, गांधी जी का जन्मदिन है। तो उनके बारे में अच्छी बातें क्या क्या उन्होंने हमें हमारी लाइफ या हमारी कंट्री के लिए अच्छी अच्छी बातें, प्रोग्रेसिव चीजें हमें बताई, वो हम जरूर देखेंगे। तो फटाफट से इसी बात पे तो पहले आप लाइक कर दीजिए, ठीक है। आज गांधी जयंती है, बिना किसी कंजूसी के लाइक और शेयर कर दीजिए, ठीक है। क्या है, आज गांधी जयंती है, बिना किसी कंजूसी के लाइक शेयर कर दीजिए जल्दी जल्दी से। फिर देखते हैं कि क्या बात यहाँ पे कही जा रही, कौन से फैक्ट्स यहाँ पे बताए जा रहे हैं। चलो ज्यादा टाइम नहीं लेते और समझते हैं। Concept of Swaraj was inspired by the Sanskrit word Swaraj, which is made up of the word Swa and Raj, means self-rule. जो कॉन्सेप्ट है स्वराज का वो किससे इंस्पायर होके आया था, एक संस्कृत वर्ड था, स्वराज नाम था जिस टर्म का, which is made up of the word, जो वर्ड से बना था, कौन से कौन से वर्ड से बना था, स्व से बना था और राज से बना था, स्व और राज से बना था, जिसका मतलब होता है Self-Rule, जिसका मीनिंग क्या होता है, Self-Rule. सेल्फ आपको पता है स्व, खुद से, और रूल राज करना, Self governance. Gandhi believed that Swaraj was about individuals and communities governing themselves rather than being governed by a hierarchical structure. अब सेल्फ गवर्नेंस मतलब ये जो स्ट्रक्चर बने हुए हैं ना समाज में, जाति पाति के भेद मतलब तरीके से है ना, कि ये ब्राह्मण है, क्षत्रिय है, शूद्र है, वैश्य, इस तरीके से, या हम बात करें जेंडर वाइज कि भाई आदमी है तो आदमियों की पावर चलेगी, औरतों की नहीं चलेगी, कलर के बेसिस पे, तो ये नहीं होना चाहिए। आप क्या करो, सेल्फ गवर्न करो। मतलब गांधी जी ये मानते थे कि स्वराज क्या है, हर इंडिविजुअल या किसी भी कम्युनिटी गवर्निंग देमसेल्फ, जो खुद से ही खुद को गवर्न करे, खुद से ही अपने अकॉर्डिंग चीजों को चलाए, है ना, किसी के बेसिस पे ना चले कि अरे समाज में ऐसा रूल बना है कि ब्राह्मण ये करते हैं तो क्षत्रियों को ये करना चाहिए, है ना, वैश्य ही करते हो शूद्रों को नहीं जाना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए, वो अनटचेबल्स होते हैं। नहीं, कुछ मत मानो, अपने अकॉर्डिंग गवर्न करो, पूरा अधिकार है आपको। सही बात है, हम क्यों ये सोशल स्टेटस ही फॉलो करें, हम क्या इंसान नहीं है, हम भी तो इंसान है ना, बात तो बराबर ही हो जाती है ना। Justice for all. Swaraj was about ensuring that everyone had access to basic necessities and that no one was harmed by others. Swaraj में ये भी था कि सबको जो जो बेसिक नेसेसिटी हर इंसान को चाहिए होती है, हर ह्यूमन बीइंग को चाहिए होती है, हर इंडियन को चाहिए होगी, सबके लिए बराबर वो बेसिक नेसेसिटीज अवेलेबल हो। चाहे हम किसी भी बेसिस पे बात करें, एजुकेशन की, रिस्पेक्ट की बात करें, है ना, चाहे हम हेल्थ की बात करें, किसी भी चीज़ों की, है ना। That no one was harmed by others, यानी किसी दूसरे को कोई हार्म ना करे।
मतलब इनजस्टिस ना करे, अन्याय ना करे। तो क्या रहना चाहिए, सबके लिए एक बराबर जस्टिस हो, एक बराबर न्याय हो। ऐसा नहीं कि सिर्फ रिच लोग हैं तो उनको न्याय मिलेगा, पुअर लोग पे तो अन्याय करो, अरे तो गरीब है इनको कौन हेल्प करेगा, नहीं, किसी के साथ अन्याय नहीं कर रहा है, जस्टिस करना है सबके साथ, ठीक है। चलो, नॉन वायलेंस, अहिंसा की बातें तो गांधी जी वैसे भी करते थे। Gandhi believed that peaceful tactics such as satyagraha were the best way to achieve freedom and justice. Gandhi ji ये मानते थे, उनका बिलीव ये था कि जो पीसफुल टैक्टिक्स है, कैसे तरीके, तौर तरीके, कैसी हम कह सकते हैं नीतियाँ, पीसफुल मतलब जो शांतिमय तरीके से चले, है ना, शांतिवाद, सच एज जैसे satyagraha, were the best way to achieve freedom and justice, मतलब आप सत्य का साथ दो, सत्य कहो, है ना, गलत मत सहो, जो भी है सत्य तरीके से कहो, ना हिंसा करो, कुछ नहीं, satyagraha. Financial independence, Swaraj include the idea of supporting local industries and limiting reliance on imports. Swaraj ने ये भी इंक्लूड करा कि इसमें आप अपनी कंट्री के, आपके देश में जो भी प्रोडक्ट बन रहे हैं, जो भी चीज़ें बन रही हैं, जो भी लोकल ट्रेडर है, लोकल जो बनाने मैन्युफैक्चरर हैं, उनको ज़्यादा आप उन पर ज़्यादा वो करो, उन पर ज़्यादा रिलाई करो, ना कि बाहर के सामान पे, है ना, बाहर से जो आ रहा है अंग्रेज मतलब वेस्टर्न कंट्रीज से, या बाहर से जो आप इंपोर्ट कर रहे हो, नहीं, उस पर नहीं, आप अपनी कंट्री जो आपके यहाँ हो रहा है उस पर फोकस करो, उसको खरीदो, उसको प्रमोट करो, है ना, उस पर इंटरेस्ट दिखाओ। हम बोलते हैं ना कि अरे हमारी बनी हुई इंडिया की बनी हुई चीज़ें खरीदो, हमारे इंडिया की एक शान है, एक इस तरीके से, ठीक है, तो उस पर ध्यान दो। Social equality. Swaraj was about creating a society where everyone had equal social status regardless of their race, caste, sex, religion or other distinctions. अब देखो फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस तो हमने देख ही लिया कि भाई खुद की कंट्री की चीज़ों को प्रमोट करो, ना कि बाहर के सामानों को खरीदो, हम यही बोलते हैं ना। ऐसे ही सोशल इक्वालिटी यानी सबके साथ एक समानता हो, है ना, किसी के साथ भी किसी भी प्रकार का भेदभाव ना हो, स्टेटस के बेसिस पे कि अमीर है गरीब है, है ना, उनके रेस कलर के बेसिस पे, कास्ट के बेसिस पे, सेक्स के बेसिस पे, धर्म के बेसिस पे, या अदर भी किसी तरीके से, है ना, कि जो भेदभाव होता है ना कि अरे तुम तो अमीर हो, मतलब हम तो अमीर हैं तुम तो गरीब हो, है ना, हम तो आदमी हैं तुम तो औरत हो, तुम ये नहीं कर सकती वो नहीं कर सकती, ठीक है, इक्वालिटी होनी चाहिए बेसिकली, किसी के साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलो, ट्रुथ एंड इंटीग्रिटी, भाई सच्चाई। Swaraj was based on the idea that people should maintain high ethical standards in both their public and private lives. Swaraj ने ये भी बताया, इसमें ये भी मेंशन था आइडिया दैट पीपल शुड, जो लोग हैं उनको हाई एथिकल स्टैंडर्ड्स है ना, जो मोरल वैल्यूज की हम बात करते हैं, चाहे वो पब्लिक के लिए कहें चाहे प्राइवेट लाइफ, मतलब इंसान को कैसा रहना चाहिए, ऑनेस्ट रहना चाहिए, ईमानदार रहना चाहिए, एक दूसरे की रिस्पेक्ट करनी चाहिए, है ना, कुछ एथिक्स फॉलो करने चाहिए, किसी को हार्म ना पहुंचाओ। क्लियर।
Although the word Swaraj means self-rule, Gandhi gave it the content of an integral revolution that encompasses all spheres of life. वैसे तो स्वराज का जो मीन हम कहते हैं Self-Rule है कि भाई हाँ स्व का हमारा खुद का राज, वो तो ठीक है, लेकिन इन्होंने ऐसी ऐसी चीज़ें बताई है जो हर लाइफ के हर हिस्से में, हर स्फेयर में क्या करता है, हमें ग्रो करता है ना, इवॉल्व करता है, हमारे लिए अच्छा करता है। चाहे हम अहिंसा की बात करें, चाहे भेदभाव को हटाने की बात करें, चाहे खुद को ग्रो करने की बात करें, सत्य कहने की बात करें, तो ये सारे स्फेयर ऑफ लाइफ में इंपॉर्टेंट है कि नहीं? क्लियर आया समझ में कि नहीं आया? तो ये है भाई जो हम हमारा टॉपिक रहा है। क्या है हमारा टॉपिक? Self-Rule, जो हम स्वराज की बात कर रहे हैं। I hope आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आया होगा। तो जैसे कि मैंने कहा कि आज गांधी जयंती है, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है, और कमेंट करके आपको क्या लिखना है, हैप्पी गांधी जयंती, ठीक है, सबको कमेंट करके ये जरूर लिखना है, ठीक है। इसी के साथ ये वीडियो एंड होती है। अगर आप और भी वीडियो के लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो आप Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, एप्लीकेशन, वेबसाइट पे देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये सारे हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं जो कि 100% फ्री आपको अवेलेबल रहते हैं। आप हमें सारे के सारे प्लेटफॉर्म पर फॉलो कर सकते हैं, जैसे कि क्या क्या है, यूट्यूब है, फेसबुक है, इंस्टा है, एक्स और व्हाट्सएप पे। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना। अपना ख्याल रखना। Thank you so much for watching.